बड़े बुज़ुर्ग कहते हैं कि एक गिलास दूध के साथ अगर इन लड्डुओं को सुबह सुबह लिया जाए तो इसके हेल्थ बेनिफिट ज़्यादा मिलते हैं। ये लड्डू तीसी और अलसी के जो लड्डू हैं, इनको खाने से घुटनों में जो ग्रीस कम होने होने लग जाते हैं ना, वो भी सही हो जाता है। कमर का दर्द, सर दर्द, थकान, हमारे आँखों की रोशनी भी बढ़ती है इसको खाने से। और जो स्किन ग्लो मतलब स्किन में ग्लो बढ़ जाता है, हमारे बालों की जो जड़ें हैं वो मज़बूत हो जाती हैं। तो तमाम तरह के फ़ायदे हैं इन लड्डुओं को खाने से। तो फ्रेंड्स ज़रूरी मतलब मेथी और अलसी हमें ना खाना ही चाहिए। कोई ज़रूरी नहीं है कि हम इनका लड्डू ही बना करके खाएँ। अगर मेथी और अलसी का पाउडर बना करके सुबह सुबह गुनगुने पानी से एक चम्मच लिया जाए तो भी इसके जो बेनिफिट्स हैं वो उतने ही रहेंगे जितने कि ये लड्डू बना करके खाने में हैं। तो फ्रेंड चलिए देखते हैं कि मैं इन लड्डुओं को कैसे
Hello friends, welcome back to my channel Archana blogs में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं अपने किचन में बनाने जा रही थी अलसी और मेथी के लड्डू, जो कि थोड़े से कड़वे लगेंगे खाने में, पर इसके हेल्थ बेनिफिट बहुत ज़्यादा है। तो मेथी के दानों के बारे में बता दूँ आपको। तो मेथी के दाने दो तरह के होते हैं, एक बड़े होते हैं, एक छोटे होते हैं। जो बड़े वाले मेथी के दाने होते हैं ना, वो हाइब्रिड वैरायटी के होते हैं, और जो छोटे वाले होते हैं वो देसी वैरायटी के होते हैं। तो मैं देसी वाले ले रही हूँ क्योंकि इसके हेल्थ बेनिफिट बहुत ज़्यादा है। और अगर आपको मेथी की जो कड़वाहट है वो पसंद नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। तो चलिए बना शुरू करते हैं मेथी के लड्डू।
तो मैं यहाँ पर एकदम मतलब कि छोटी वाली जो कटोरी होती है, उसकी कटोरी से एक कटोरी मेथी के दाने लिए हैं। ये मेथी के दाने बिल्कुल फ्रेश हैं। तो ये छोटे दाने वाले मेथी हैं जो कि थोड़े से ज़्यादा कड़वे लगते हैं। अगर आप यहीं पर इसके जगह थोड़े बड़े दाने वाले जो मेथी होते हैं वो लेंगे तो वो उसकी कड़वाहट थोड़ी सी कम होती है और ये थोड़े ज़्यादा कड़वे होते हैं। तो इनका आपको मिक्सी के जार में डाल करके एकदम फाइन सा पाउडर बना लेना है फ्रेंड। जितना फाइन हो सके उतना फाइन पाउडर बनाइएगा। हमें मोटे दरदरे वाले नहीं चाहिए, नहीं तो मोटे जो और दरदरे से जो रहेंगे ना वो और ज़्यादा कड़वे लगेंगे। तो फ्रेंड इसके मेथी के पाउडर बना करके उनको हमें घी में भिगो करके कम से कम 10-12 घंटे के लिए रख देना है। मतलब ये प्रोसेस आपको लड्डू बनाने से एक दिन पहले करना पड़ेगा। कम से कम मतलब कि इनको 10 घंटा नहीं तो 8 घंटा तो आपको घी में डुबो करके रखना ही पड़ेगा। इससे क्या है ना, घी में डुबो करके रखने से ये मेथी जो है जो थोड़ा मतलब कि घी पी लेंगे और इनकी जो कड़वाहट है ना वो थोड़ा कम हो जाती है इससे। और घी की जगह आप मतलब इसे पानी में भी या दूध में भी भिगो करके रखा जाता है, लेकिन उससे क्या होता है ना कि उससे मेथी की कड़वाहट तो कम ज़रूर हो जाती है, लेकिन जो मेथी के जो बेनिफिट है ना वो दूध और पानी में आ जाते हैं, जिसे हम फेंक देते हैं और छिलका मात्र से हम अपनी रेसिपी बनाते हैं। तो हमें ऐसा नहीं करना है। आप कम डालिएगा मेथी, लेकिन आप उसे भिगोइए नहीं, पाउडर बनाइएगा। अगर फाइन पाउडर नहीं बनेगा आपसे तो सील बट्टे पर उसे पीस लीजिएगा। और इधर जो भी सामान मतलब कि हमें लगेगा वो लगेगा वो सारे सामान हैं।
इधर जो भी सामान लगे।
ये जो मैं ली हूँ, दो गांठ हम सौंठ लिए हैं। फ्रेंड, ये सौंठ जो है आप इसके जगह पे इसका पाउडर भी ले सकते हैं, पाउडर भी मार्केट में अवेलेबल है, पर मेरे पास ये गांठें थी तो दो गांठें हम लिए हैं। और सारा जो भी कुछ आपको डालना है वो सारा सामान आप इकट्ठा रख लीजिएगा। तो इधर चलिए, अब कढ़ाई गर्म हो गई थी तो उसमें हम पहले अलसी को डाल करके भून लेंगे। तो जब ये अलसी आप गरम कढ़ाई में डालेंगे फ्रेंड, तो ये मतलब चट-चट की आवाज़ आएगी, तो समझ जाइएगा कि आपकी अलसी मतलब भून रही है। और हमें बिल्कुल कलर चेंज नहीं करना है अलसी के, नहीं तो इसके अंदर का जो ऑयल रहेगा वो जल जाएगा। बस हमें बहुत लाइट मतलब पाँच मिनट तक भुनिएगा, इससे ज़्यादा नहीं भुनिएगा। और इधर जो नारियल था, नारियल का हम पाउडर बना लिए हैं। इधर जब तक अलसी मेरी हो रही है तब तक ये काम भी हम अपना कर लेते हैं। और ये सौंठ का पाउडर था, सौंठ को हम सील बट्टे पर पीस करके ले आए हैं और, और नारियल को मिक्सी में उसका पाउडर वो बना लिए हैं, बूरा बना लिए हैं। बूरा भी मार्केट में मिलता है, आप चाहे तो कद्दूकस कर सकते हैं, नारियल को घिस सकते हैं, जैसे चाहे वैसे कर लीजिएगा। तो इधर जो है कि इतना काम करते करते मेरा अलसी भी लगभग मतलब कि पूरा पाँच मिनट तक भुन गया था। और इसी कढ़ाई में हम जो है कि अब डालेंगे थोड़ा सा घी। हम बहुत ज़्यादा घी का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं यहाँ पर, थोड़े थोड़े ही घी डालेंगे। तो यहाँ पर आप घी डाल लीजिएगा और फिर जब आपकी जो घी मतलब गर्म हो जाएगा ना, तो हमें सबसे पहले क्या करना है, जो गोंद होते हैं ना कीकर, उस गोंद को हमें सबसे पहले भुनना है, क्योंकि गोंद को भुनने के लिए हमें घी चाहिए चाहिए और थोड़ा ज़्यादा घी चाहिए होता है ताकि हमारे गोंद डूब जाएं उसमें। नहीं तो क्या होता है ना, गोंद जो है कि अंदर से उसकी गांठें रह जाती हैं, तो जब वो आप खाएंगे तो कंकड़ जैसा लगेगा। इसलिए हमें गोंद को भुनने के लिए घी, तेल, जिस चीज़ में भी आप बनाएंगे ये हमें थोड़ा सा ज़्यादा चाहिए होता है। तो इधर जो है कि बिल्कुल ये बिल्कुल जैसे कि साबूदाना के लावा होते हैं उस तरह से ये बिल्कुल भून करके दिखेंगे आपको। बहुत मतलब कि ये जब इसको भूनेंगे ना तब खुशबू भी बहुत अच्छी आती है और ये देखने में बहुत प्यारे लगते हैं, बिल्कुल मोती के दानों जैसे। तो फ्रेंड, ये गोंद जो है ना, ये गोंद तो हम लेडीज़ों के लिए तो बहुत ज़्यादा समझ आइए कि फ़ायदेमंद है। और फिर उसी कढ़ाई में अब जो भी आपके ड्राई फ्रूट्स वगैरह होंगे, आप थोड़ा थोड़ा डाल करके भून लीजिएगा। आप कोई सा भी कितना भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं यहाँ पर। अब इस समय मेरे पास जो अवेलेबल था वो हम लिए हैं और आपके पास जो भी हो आप वो ड्राई फ्रूट्स ले लीजिएगा। और ड्राई फ्रूट नहीं भी होगा फ्रेंड तो भी कोई बात नहीं, बिना ड्राई फ्रूट के भी बन जाएँगे। असल में हमें जो चाहिए यहाँ पर वो है हमारा मेथी और अलसी। और ये दोनों तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बाकी और चीज़ें मतलब है तो ले लीजिए, नहीं है तो भी कोई बात नहीं है। और सोंठ सोंठ भी हमें ज़रूर चाहिए। सोंठ हमारे जो जॉइंट पेन होता है ना, उसको कम करता है। तो उधर अखरोट थोड़े से मेरे पास थे तो अखरोट भी मेरे भून गए। और ये मखाने, मखानों को भी हमें मतलब कि भून लेना है। घी है बच्चा कढ़ाई में तो भून लीजिए, घी में नहीं भी घी रहेगा ना तो ऐसे भी आपको थोड़ा सा इसे आप जब आप भूनेंगे तो ये क्रंची बस हो जाने चाहिए कि हम इसका जब तोड़ेंगे तो ये आराम से टूट जाए या मिक्सी में चलाएँगे तो ये आराम से इसका वो बन जाए, दरदरा सा पाउडर बन जाए। तो इधर मेरे ड्राई फ्रूट्स वगैरह सब हो गए थे मेवे और ये मखाने ये सब मेरे भुन गए थे हल्के हल्के मतलब बहुत ज़्यादा इनका भी कलर नहीं चेंज करना है, बस हमें थोड़ा थोड़ा डाल करके भुनना है ताकि इनके नमी जो है वो ख़त्म हो जाए। और उसके बाद किशमिश को भी फ्रेंड हम इसी कढ़ाई में डाल करके थोड़ा सा रोस्ट कर ले रहे हैं। किशमिश को जो है ना कि घी डाल करके हमें फ्राई नहीं करना चाहिए, उससे क्या रहता है ना किशमिश के जो दाने हैं ना वो थोड़े कड़े से हो जाते हैं, इसलिए हम घी नहीं डाले हैं, इसको कढ़ाई में ऐसे ही भुने हैं। आप अक्सर देखते होंगे कि किशमिश कहीं भी मतलब तल दीजिए उसको तो वो कड़े हो जाते हैं, क्योंकि किशमिश में मिठास होती है इस वजह से। तो थोड़ा सा मतलब हम रोस्ट कर लिए हैं किशमिश को, उसके बाद थोड़ा और घी डाल करके हमें हम एक कटोरी यहाँ पर आटा लिए हैं, गेहूँ का आटा है फ्रेंड। तो एक कटोरी आटा हम यहाँ पर लिए हैं और इसको हम भूनेंगे, मतलब कि इसको एकदम अच्छे से आपको आटे को भूनना है, जैसे आप हलवा वगैरह बना, सॉरी फ्रेंड, हलवा वगैरह बनाते हैं तो भूनते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से भुनना है। पर यहाँ पर भी हमें जब आटा हमारा जब तक इधर हो रहा है तब तक हम अपना ये सब जो है कि सामान जो मेरा अलसी ड्राई फ्रूट्स वगैरह है इनका हम पाउडर बना लेते हैं। तो फ्रेंड हमें अलसी का तो पाउडर बनाना है, लेकिन जो है कि और सारी चीज़ें जो हैं उन्हें हमें थोड़ा दरदरा दरदरा सा रखना है, बिल्कुल फाइन पाउडर नहीं बनाना है। दरदरे से रहेंगे तो वो जब हमारे दांतों पर ड्राई फ्रूट वगैरह पड़ते हैं ना, उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो फ्रेंड इधर जो है कि हम आटा जो भून रहे हैं जब हमारे आटे जब 50 परसेंट तक भुन जाए तो उसमें हमें और भी सारी चीज़ों को ऐड करना है। तो जब तक हमारा आटा 50 परसेंट मतलब कि नहीं भुन जाता है, तब तक आप अपना इधर सारा काम कर लीजिएगा, ताकि इससे थोड़ा सा काम मतलब कि इजी हो जाता है और टाइम का भी बचत हो जाएगा आपके साथ के साथ में। तो इधर जो आटा हम भून रहे थे तो मेरा 50 परसेंट आटा समझ जाइए कि अभी हो चुका है ये। तो अभी हमको क्या करना है ना, इस आटे में हम जो हमारे पोस्ता के दाने हो गए और सौंठ हो गया, हल्दी हो गई, ये सारी चीज़ें हम इसी आटे में डाल करके भूनेंगे। तो ये हम पोस्ता के दाने लिए हैं जिसको पपी सीड बोलते हैं। तो ये आधा कटोरी के लगभग मतलब पोस्ता के दाने थे। ये भी ड्राई मतलब इसमें बहुत, इसके हेल्थ बेनिफिट भी बहुत ज़्यादा है और ये मतलब कि टेस्ट, ये हमारे लड्डुओं का टेस्ट बढ़ा देता है। और उसके बाद जो है कि पोस्ता के दाने डाले हैं और नारियल जो बूरा बना करके रखे थे वो था। और ये जो हमारे मेथी है ना, जिनको हम कल शाम को भिगो करके रखे थे, ये 10 से 12 घंटे तक मतलब कि हम भिगो करके रख दिए थे। रात को भिगोए थे और सुबह हम अपने लड्डुओं को बनाए हैं। इतनी देर तक हमें भिगो के रखना है। और इससे क्या होता है ना कि थोड़ी सी जो मेथी की कड़वाहट है वो कम हो जाती है। और फ्रेंड अभी हमें जो है ना कि अब इसको हम भूनेंगे साथ के साथ। अभी 50 परसेंट हमारा आटा हुआ है, 50 परसेंट हम इस सब सारी चीज़ें इसमें ऐड करके फिर भुनेंगे। और जब तक ये भुन, इसको भुनना है कि हमारी मेथी, हमारी ये सारी चीज़ें आपको अलग-अलग मतलब कि ऐसे भुरभुरी सी ना हो जाए। तो यहाँ पर हम डालेंगे फ्रेंड दो चम्मच हल्दी डालेंगे। हल्दी भी बहुत ज़्यादा मतलब कि फ़ायदेमंद है और हमें ज़रूर से ज़रूर हल्दी डालना चाहिए जब हम इस तरह के लड्डुओं को बना रहे हैं तो। इससे भी हमारी हड्डियाँ मजबूत होती हैं। और ये हमारा सौंठ का पाउडर है। इस सौंठ का पाउडर हम जो है कि मिक्सी में नहीं पीसे हैं, इसको हम सील बट्टे पर पीस करके ले ले आए हैं फ्रेंड। सील पर पीसने से थोड़ा सा मेहनत लगता है, लेकिन ये बिल्कुल फाइन पाउडर बन जाते हैं। और जब चाहे मिक्सी में पीसिए या पाउडर बनाइए या कहीं भी बनाइए, बनाने के बाद आप चलनी से उसको चाल लीजिएगा, नहीं तो उसके जो रेशे हैं ना फिर वो दांत पर आपके पड़ेंगे खाने में, तब आपको अच्छा नहीं लगेगा। तो आ, आपको पाउडर या तो फिर मार्केट में पाउडर अवेलेबल है, वो पाउडर ले लीजिएगा, सौंठ के पाउडर मांगेंगे तो मिल जाएगा। लेकिन उसमें सौंठ का जो पाउडर होता है ना, वो मुझे उतना मतलब तीखा नहीं लगता जितना कि ये गांठ वाली गांठ वाली जो होती है बिल्कुल शुद्ध होती है, उसमें कोई मिलावट नहीं है। आप घर में अपना उसका पाउडर बना लीजिए। तो इधर मेरे आ, मेरा आटा भी मतलब लगभग भुन चुका था और सब एकदम ऐसे जब भुन जाएगा ना आपको पता चल जाएगा। एक तो खुशबू अच्छी सी आती है, दूसरे जब आटे भुन जाते हैं ना तो मतलब कि एकदम फरहर से हो जाते हैं।
तो आपको पता चल जाएगा कि आटा हमारा मतलब कि भुन गया है। तो फ्रेंड, अब सारी चीज़ें हमारी भुन चुकी थी, हम क्या करेंगे अब इसी कढ़ाई में डालेंगे गुड़। तो फ्रेंड, गुड़ आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। मैं थोड़ा ज़्यादा डाल रही हूँ क्योंकि मैं थोड़ा सा मीठा बनाऊँगी। मेथी के दाने कड़वे होते हैं ना तो बच्चे नहीं खाएँगे फिर, और ऐसे मीठा रहेगा तो फिर बच्चे भी खाएँगे इसको। तो सब कोई खाएगा, सबके खाने के लिए बन रहे हैं तो थोड़ा सा मीठा मैं डालूँगी यहाँ पे। और अगर आपको वैसे तो गुड़ में ही ये मतलब कि लड्डू गोंद के, ये अलसी के गोंद के जो भी कहिए, ये लड्डू तो मतलब गुड़ में ही बनते हैं। और अगर आपको गुड़ अगर आपके पास नहीं है या नहीं डालना चाहते हैं तो चीनी पीस करके फिर आप डाल दीजिएगा। चीनी को आपको पीस करके डालना पड़ेगा। और जो चीनी होते हैं ना फ्रेंड, तो फिर उसके लड्डू बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत भी लगती है और घी बहुत ज़्यादा लगेगा आपका। और इधर जो है <coughs> सॉरी फ्रेंड, मेरे जो है ना कि इसका कोई मतलब कि कोई तार वाली कोई चाशनी वाशनी टाइप की नहीं बनानी है, हमें गुड़ को सिर्फ पिघला लेना है। तो थोड़ा सा पानी डाल करके गुड़ को पिघला लीजिएगा। <coughs> सॉरी फ्रेंड, तो जब ये हमारे पिघल जाएँगे ना, गुड़ पूरा पिघल जाएगा, तो फिर हम इसे गैस को बंद कर देंगे और हम इसे ठंडा होने तक वेट करेंगे। हमें गरम गरम अपने सामान में नहीं डालना है, नहीं तो आपके जो लड्डू हैं ना वो बहुत ज़्यादा हार्ड बनेंगे। क्यों बनेंगे हार्ड? क्योंकि गुड़ की चाशनी एक तो हो गई, दूसरे हमारा जो आटा है ना वो मतलब कि लिपट सा जैसे हो जाता है ना, जैसे कि गरम गरम डाल दीजिए तो मान लीजिए कि कोई लस्सी लस्सी मतलब उसको लेई जैसा हो जाएगा, तब उसके लड्डू कड़े बनेंगे। इसलिए हमें क्या, हमें ठंडा करके ही डालना है। जब हमारे मतलब कि ये गुड़ जो है कि हमारे गुड़ का जो शीरा है, ये जब हमारा एकदम ठंडा हो जाए, इतना ठंडा हो जाए कि हम उसे अपने हाथों से टच कर सके, तब हमको इसमें मतलब अपने ये जो सामान हम रेडी करके रखे हैं इसमें हमें डालना है। तो फ्रेंड, इसको थोड़ा-थोड़ा किनारे किनारे मतलब कि गड्ढा टाइप का कर लीजिएगा और बीच में डालिएगा अपने मतलब कि शीरे को, ताकि वो आप मेरे मतलब बर्तन में जा कर के चिपके ना। तो आप इधर जो है कि मैं थोड़ा-थोड़ा करके ही डालूँगी, एक साथ पूरा नहीं डालूँगी। जितने ज़रूरत है उतना हम मतलब कि ये शीरा डालेंगे। पता चला कि हम सारा इकट्ठा डाल दिए और हमारा ये मतलब कि लड्डू हमारे गीले हो गए तो फिर बन नहीं पाएंगे। तो इसलिए हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें मतलब कि अपने शीरे को डालेंगे। तो इधर पहले थोड़ा सा डालिएगा, फिर सारा के सारे को मतलब कि मिक्स करिएगा और फिर जब ये सारा मिक्स हो जाएगा तो फिर जो बचे हुए हैं आप उन्हें भी फिर पूरा डाल दीजिएगा। और डाल करके भी थोड़ा देर मतलब वेट करिएगा, नहीं तो गरम गरम होंगे, फिर आप लड्डू गरम गरम के लड्डू बनाएँगे तो फिर आपके लड्डू फिर जो है ना कि वो सही आकार में नहीं बनेंगे, वो टूटने लगेंगे मतलब फैल जाएँगे। इसलिए हमें थोड़ा सा ठंड, इसको मिक्स करने के बाद हमें थोड़ा सा रेस्ट करने के लिए छोड़ना होगा। इतना भी रेस्ट नहीं देना है कि वो बिल्कुल ठंडे हो जाए, थोड़े मतलब गरम ही गरम इनके लड्डू बनाइएगा, थोड़ा मतलब जितना कि आपके हथेलियों, हथेलियाँ आपकी जले ना, बस। और आप उंगली डाल लगा लगा करके टच कर लीजिएगा कि हाँ आप अपने हाथों से इसको छू सकते हैं या नहीं, नहीं तो जो शीरा है ना तो फिर वो गर्म होगा तो फिर आपके हाथ भी जल जाएँगे। तो फिर अब भी मेरा एकदम ठंडा हो गया है तो हम उसको हाथ से अब मसल लेंगे। तो फ्रेंड इसको क्या करना है ना कि मतलब कि ऐसे हाथों से एकदम मसल मसल करके इसके लड्डू बनाइएगा, क्योंकि ये जब ठंडे हो जाते हैं ना तो जमने लग, जम जाते हैं, क्योंकि गुड़ होता है ना तो गुड़ की वजह से ये जम जाते हैं। तो हमें थोड़ा सा गरम गरम कि हमारी उंगलियां मतलब सह सकें, तो बस आप अपने लड्डुओं को बना लीजिएगा। पहले अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। इसको बनाने में मतलब कि ज़रा भी टाइम नहीं लगता है, और अगर मतलब कि ठंडे हो जाएंगे एकदम से फिर आप बनाएंगे तब थोड़ा मेहनत लगेगा, क्योंकि फिर आपको अपना ये जो सामान है, मटेरियल है ये लड्डू बनाने का, इन्हें फिर दोनों हाथों से फिर मलना पड़ेगा आपको, तब जा कर के लड्डू बनते हैं। तो सबसे अच्छा होता है कि आप इनको गरम-गरम ही बना लीजिए। तो फ्रेंड इधर हम अपना एक एक करके लड्डुओं को बना लेते हैं। और आप बताइएगा कि आपको मेरा प्रोसेस सही लगा बनाने का या नहीं बनाने का सही नहीं लगा, तो फिर मैं फिर से ट्राई करूँगी इसे बनाने के लिए। अभी मैं बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट नहीं हूँ, लेकिन हाँ हस्बैंड को, बच्चों को, सबको ये वाले लड्डू पसंद है, तो मैं बराबर ये लड्डू बनाती रहती हूँ। तो आप कमेंट करिएगा कि आपको और किस चीज़ के लड्डू मतलब कि खाने हैं, तो मैं उसका भी लड्डू ट्राई करूँगी और आपको भी खिलाऊँगी और मैं ख़ुद भी खाऊँगी। तो इधर मेरे लड्डू मतलब कि बन गए थे, मैं छोटे-छोटे ही बना रही हूँ। तो सारे ही लड्डू लगभग मतलब कि बन चुके हैं और ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहे थे देखने में जब बन रहे थे तो। <coughs> और खुशबू तो मतलब कि आ ही रही थी। और ये लड्डू को जब से मैं मतलब बनाई हूँ और मैं खा भी रही हूँ ना, ज़्यादा दिन नहीं हुए हैं बनाए, मैं आ, ये वीडियो मतलब कि मेरी जब कल जाएगी तो बस दो दिन हुए हैं, दो दिन पहले मैं बनाई थी और ये वीडियो दो दिन बाद में जा रही है। तो फ्रेंड इधर लड्डू मेरे सारे बन गए थे और ये देख लीजिए मतलब लड्डू कितने ज़्यादा मतलब सॉफ्ट बने।
लड्डू बिल्कुल सॉफ्ट और मुलायम बने हुए हैं और ये देखिए मैं एक हाथ से वीडियो बना रही हूँ और एक हाथ से ही तोड़ी हूँ और ये आराम से लड्डू मेरे टूट गए हैं। तो आप इसे किसी भी टाइम इंजॉय कर सकते हैं, सुबह खाइए, शाम को खाइए, जब मन तब खाइए फ्रेंड। तो फ्रेंड अगर आपको आज की मेरी ये वाली वीडियो पसंद आती है और आप मेरे चैनल को, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा फ्रेंड। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।